जिलाकांग्रा के नूरपूर में आपदा के लिए हर समय तयार रहने वाली NDRF बटालियन नूरपूर जवानों को विभिन आपदाओं से निपटने के लिए तयार कर रही है। इन दिनों जवानों को हर प्रकार का प्रशिक्षित दिया जा रहा है। पहाडी क्षेतर में किसी आपदा के दौरान किस प्रकार जानमाल की रक्षा करनी है। इसको लेकर विशेश तोर पर जवानों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। जिला कांगडा के नूरपूर में स्थित 7th NDRF बटालियन द्वारा इन दिनों जवानों को ट्रेनिंग दी जा रही है। ये बटालियन हर आपदा से निपटने के लिए तयार रहती है। ट्रेनिंग केंप में जवानों को हर मौसम हर क्षेत्र में कैसे काम करना है उसके गुर सिखाय जा रहे हैं। बार आने पर पहारी क्षेत्रों में चटाने, खिजकने पर और दुर्गम पहाडों पर कोई दिक्कत आ जाये तो किस तरह से जानमाल की रक्षा करनी है इसके बारे में इन्हें प्रशिक्षिन दिया जा रहा है। डिप्टी कमांडर भुपेंदर सिंग ने बताया कि उनके साथ एक नई बटालियन खड़ी हो रही है। उनने कहा कि बरसात का मौसम शुरू हो गया है, ऐसे में कई तरह की प्राकृतिक आपदाएं पेश आती है। इन सब से निपटने के लिए इन जवानों को से नुमाइन दे हैं, और हमारे साथ अभी एक नई बटालियन खड़ी हो रही है, उनके कुछ रैप हैं, तो जैसे अभी आप जाना हैं कि बरसात का सीजन चल रहा है, तो इसमें लैंड स्लाइड बगरा होता है, और अभी हम लोगों को अमना थ्यात्रा में भी जाना है, त सिटी चनल के लिए नूरपूर से संजीव महाजन की रिपोर्ट